Hello everyone, welcome to Exam Treasury. So बहुत सारे लोगों का ये क्वेश्चन आ रहा है कि सर मुझे अप्लाई करना चाहिए, नहीं अप्लाई करना चाहिए, और आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Political Science के बारे में। सो, जितने भी ऐसे कैंडिडेट हैं जिन्होंने 2023 का एग्ज़ाम दिया है और आप लोगों ने जेएनयू के लिए एप्लीकेशन फॉर्म या तो भर दिया है या भरने का सोच रहे हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग बोल रहे हैं कि सर मुझे भरना चाहिए या नहीं भरना चाहिए, तो आज के वीडियो में हम लोग इसी के बारे में बात करेंगे। तो इस बार जो देखिएगा, जो जेएनयू का जो एडमिशन प्रोसेस होता है वो 300 में आपने कितना स्कोर किया, यानी कि पार्ट बी के स्कोर को देखकर ही जो है ये जो है आपका जेएनयू की तरफ से कट ऑफ लिस्ट निकलेगी। तो एक बार सारे बच्चे अप्लाई कर देंगे और उसके बाद सीट के अनुसार से, तो सबसे पहले हम लोग समझ लेते हैं कि टोटल सीट कितनी है और उसके हिसाब से फिर आपको डिसाइड करना आसान हो जाता है कि मुझे अप्लाई करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो टोटल सीट्स की अगर हम लोग बात करते हैं और उसमें भी हो जाता है कि आपका Political Science हो जाता है, इंटरनेशनल रिलेशन और MAPolitics जो कि PISM है। तो Political Science में आपका 96 सीट है। हम लोग पहले टोटल सीट्स की बात कर लेते हैं। 96 सीट्स हैं Political Science में। इंटरनेशनल रिलेशन में आपकी टोटल 50 सीट्स हो जाते हैं और PISM जो MAPolitics है उसमें 116 सीट्स होते हैं। तो सारे सीट्स को अगर आप मान लीजिए एडअप कर लेते हैं तो अराउंड 260 टू 265 के अराउंड, 263 के अराउंड सीट बचते हैं। तो इसमें 50% जो सीट्स हो जाते हैं ये आपका जनरल कैटेगरी की ये सीट हो जाता है। तो हम लोग मान के चलें कि रफली अराउंड 120 से 130 के बीच में जो है आपका सीट हो जाता है जनरल कैटेगरी का। मैंने तीनों सब्जेक्ट का इसलिए मिला के बोल रहा हूँ क्योंकि देखिए बहुत बार ऐसे स्टूडेंट होते हैं जो सोचते हैं अच्छा Political Science में तो इतना ही सीट है, मेरा एडमिशन होगा कि नहीं होगा, या फिर आईआर में इतना ही सीट है, होगा कि नहीं होगा। अब देखिए होता है क्या कि अगर मान लीजिए आपका Political Science में नहीं हुआ, दूसरा प्रेफरेंस आपने आईआर दिया, तीसरा PISM दिया, तो वो सीट अगर मान लीजिए कोई स्टूडेंट ऐसे जो Political Science में एडमिशन ले लेता है तो फिर वो आईआर PISM में नहीं लेता है। इसीलिए सीट जो है टोटल मिला के जब भी एलोकेट किया जाता है तो वो टोटल पे ही देखना चाहिए, ये इंडिविजुअल सब्जेक्ट वाइज नहीं देखना चाहिए, क्योंकि हर एक स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो तीनों के लिए अप्लाई करते हैं। यानी जब भी हम एडमिशन के लिए देख रहे हैं तो वो तीनों को ही देखना चाहिए। हाँ, प्रेफरेंस ऊपर नीचे हो सकता है, जिनका कुछ ऐसे कैंडिडेट होते हैं जिनका फर्स्ट प्रेफरेंस आईआर होता है, कुछ ऐसे कैंडिडेट हैं जिनका फर्स्ट प्रेफरेंस या तो Political Science हो सकता है या PISM ही हो सकता है। लेकिन ओवरऑल अगर हम लोग बात करते हैं तो ओवरऑल में टोटल नंबर ऑफ सीट्स के अनुसार से ही एलोकेट कर दिया जाता है।
तो यहाँ पे आपको देखना है कि अगर हम लोग मान लीजिए general seat two thirty two sixty total seats है तो अराउंड वन थर्टी से वन ट्वेंटी से वन थर्टी आपका टोटल जनरल के लिए सीट्स हो जाते हैं। सेकेंड अगर हम लोग बात करते हैं ई डब्ल्यू एस कैटेगरी, तो ई डब्ल्यू एस कैटेगरी का टेन परसेंट का रिजर्वेशन है, तो ट्वेंटी सिक्स से थर्टी सीट्स हम मान लिए ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट के लिए है। वहीं अगर नेक्स्ट आपका आ जाता है ओ बी सी, तो ओ बी सी के लिए ट्वेंटी सेवन परसेंट टोटल का रिजर्वेशन होता है, तो अगर थर्टी परसेंट लेके चलें तो आपका ninety seats twenty six into three, तो आ, मान के चलिए कि आपका अराउंड एट्टी परसेंट एट्टी जो सीट्स है ये ओबीसी के लिए हो जाता है, और उसका आधा कर लेते हैं शेड्यूल कास्ट के लिए, तो अराउंड फोर्टी सीट शेड्यूल कास्ट के लिए हो जाती है, इसका आधा तो शेड्यूल ट्राइब के लिए फिफ्टी ट्वेंटी सीट्स हो जाते हैं। तो ये रफली डिवीजन होता है। अब इसमें अगर आप मान लीजिए जनरल कैंडिडेट हैं और जनरल कैंडिडेट में आपका स्कोर जो है आउट ऑफ थ्री हंड्रेड की अगर हम लोग बात करें तो एबव मान के चलो वन सिक्सटी अगर स्कोर है तो आपको अप्लाई करना चाहिए, क्योंकि ये चांस लेने वाली बात हो जाती है। एबव वन एटी टू two hundred होता है तो चांसेस हाई हो जाते हैं। फीमेल कैंडिडेट हैं तो वन फिफ्टी तक में भी आपको अप्लाई करना चाहिए। ऑफ कोर्स उतना कम तो कट ऑफ नहीं जाएगा, आपका कट ऑफ जो है सेवेंटी फाइव परसेंट तो रहेगा ही रहेगा, लेकिन you never know, क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जो ये बोल रहे हैं कि जो मान लीजिए वन सिक्सटी वन सेवेंटी के रेंज में वो पूछ रहे हैं कि सर मुझे अप्लाई करना चाहिए नहीं करना चाहिए, तो उन सभी कैंडिडेट को मेरे तरफ से ये सुझाव रहेगा कि आप लोग एक बार अप्लाई कर दीजिए। ठीक है, du में तो अप्लाई करना ही है, फिर hcu है, बी एच यू है, पौंडीचेरी यूनिवर्सिटी, अलग अलग यूनिवर्सिटी है, आपको अप्लाई करना चाहिए। लेकिन जे एन यू में भी अगर आपके पास वन सिक्सटी वन सेवेंटी के रेंज में भी अगर मार्क्स बन रहे हैं, क्योंकि फीमेल कैंडिडेट में एक फ़ायदा हो जाता है कि डेप्रिवेशन पॉइंट के बाद अराउंड बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हैं जिनका टेन टेन परसेंट इंक्रीज हो जाता है, तो फिर उनका चांस तो थोड़ा सा हाई हो जाता है। अब ये जो मैंने आपको बता दी तो ओवरऑल आपने देख ही लिया होगा कि किस तरीके से सीट डिस्ट्रीब्यूशन है और किस तरीके से कट ऑफ का जो है ये वेरी कर सकता है। और जितने ऐसे कैंडिडेट हैं जनरल कैटेगरी में जो जिनका मार्क्स 150 से कम है तो अप्लाई करना ही नहीं चाहिए। हाँ, अगर आप डिफेंस में हैं इरिस्पेक्टिव ऑफ प्रायोरिटी लिस्ट तो आपको अप्लाई करना चाहिए। वहीं और ये मैं सभी कैटेगरीज के कैंडिडेट्स को बोलूँगा, अगर शेड्यूल कास्ट है, शेड्यूल ट्राइब है, 150 तक है तो आप अप्लाई कीजिए, 150 के नीचे है तो फिर आपको अप्लाई नहीं करना चाहिए। हाँ, पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट अगर 150 के नीचे भी हैं तो आपको अप्लाई कर देना चाहिए। और डिफेंस कैटेगरी के जितने भी कैंडिडेट्स हैं इरिस्पेक्टिव ऑफ आप कौन से प्रायोरिटी लिस्ट में हैं आपको अप्लाई करना चाहिए। हाँ, बिलो 100 अगर आ रहा है तो फिर आउट ऑफ 300 तो आपको अप्लाई नहीं करना चाहिए।
तो बहुत सारे कैंडिडेट का जो क्वेश्चन आ रहा था, मुझे अप्लाई करना चाहिए, मुझे अप्लाई नहीं करना चाहिए, तो मैंने सोचा कि ये सारी चीज़ें आप लोग को बता के कम से कम ये जो कंट्रोवर्सी आ रही है, लोगों के मन में ये कन्फ्यूज़न आ रहा है कि अप्लाई करें ना करें, तो एटलीस्ट ये सॉल्व हो जाता है। जितने ऐसे कैंडिडेट हैं जो नेक्स्ट ईयर के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो आपको भी देखना पड़ेगा कि अब देखिए कट ऑफ किस तरीके से हाई जा रहा है, लो जा रहा है, आप कौन से कैटेगरी में फॉल कर रहे हैं, और उसी हिसाब से अपना प्रिपरेशन को स्टार्ट करना पड़ेगा। प्रिपरेशन से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है, क्वेरी है, या किसी भी एडमिशन को लेकर कोई भी क्वेश्चन है, क्वेरी है, तो आप इसी नंबर पे 8448878849 पे कॉल या मैसेज करके अपनी क्वेरी को पूछ सकते हैं। So thank you and we wish you all the best.